नमस्कार दोस्तों, मैं आपका मित्र pradeep gaur advocate. दोस्तों, आज आप लोगों के स्पेशल डिमांड पर समाज और न्याय से जुड़े बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करने वाला हूँ। भारत में घरेलू हिंसा के कानून से पति और पति के परिवार वालों का बचाव कैसे करें। आपने अक्सर देखा और सुना होगा कि भारत में घरेलू हिंसा जैसे नित नए मामले आए दिन बढ़ते ही जा रहे हैं, जहां महिलाओं को शारीरिक, मानसिक, आर्थिक व यौन शोषण जैसी प्रताड़ना का शिकार होना पड़ता है। दोस्तों, इसमें अधिकांश विवाहित महिलाएं शामिल हैं। आजकल घरेलू हिंसा की समस्या समाज में बहुत ही दयनीय और जटिल समस्या बन गई है। समाज में सुरक्षित जीवन व्यतीत करना प्रत्येक व्यक्ति का मौलिक अधिकार है और देखा जाए तो अपने घर में, अपने निवास स्थान में, अपने परिवार वालों के साथ प्रत्येक व्यक्ति अपने आप को सुरक्षित महसूस करता है। लेकिन वहीं पर कुछ विवाहित महिलाओं के साथ अपने ही घर में, अपने ही परिवार वालों के साथ बुरा बर्ताव किया जाता है, उनके साथ हिंसा की जाती है, गाली गलौज किया जाता है, तरह तरह के ताने दिए जाते हैं, दहेज की मांग की जाती है और अपने ही घर की चार दीवारी में कैद रखा जाता है। कई बार तो उनके साथ मारपीट भी की जाती है और जानकारी के अभाव में ऐसी महिलाएं चुपचाप सहती रहती हैं और शोषण का शिकार होती रहती हैं। दोस्तों, ऐसी हिंसा से बचने के लिए, ऐसी हिंसा पर रोक लगाने के लिए वर्ष 2005 में घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 लागू किया गया, जिसके तहत प्रत्येक विवाहित महिला अपने साथ हो रहे अत्याचार के खिलाफ आवाज़ उठा सकती है और इंसाफ पा सकती है, न्याय पा सकती है। लेकिन वहीं पर कुछ महिलाएं इस कानून का गलत इस्तेमाल कर रही हैं, इसका मिसयूज कर रही हैं, इसको हथियार के रूप में इस्तेमाल कर रही हैं। अपने पति और पति के परिवार वालों पर रोब काटने के लिए, मनमानी शर्तें मनवाने के लिए, नाजायज दबाव बनाने के लिए इसको हथियार के रूप में इस्तेमाल कर रही हैं, इसका मिसयूज कर रही हैं, इसका गलत तरीके से इस्तेमाल कर रही हैं। तो ऐसी महिलाओं से प्रार्थना करता हूं कि आप लोग ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आपकी इन्हीं गंदी हरकतों की वजह से जो महिलाएं वास्तव में पीड़ित हैं वह कभी-कभी न्याय से वंचित रह जाती हैं और उनको न्याय नहीं मिल पाता है। खैर, अगर यहाँ पर हम पति की बात करें तो कई बार ऐसा देखा जाता है कि जो पति का परिवार होता है वह बहुत ही शिक्षित, प्रतिष्ठित, पढ़ा लिखा अच्छा परिवार होता है। वहाँ यहाँ तक उसके घर की महिलाएं घर के बाहर भी नहीं निकलती हैं, कोर्ट कचहरी की तो बात ही छोड़ दी जाए। बहुत ही शिक्षित प्रतिष्ठित परिवार होता है और ऐसे गंदे व्यवहार वाली बहू उनको मिल जाती है जो कोर्ट कचहरी और दुनिया भर का चक्कर उनको लगवा देती है। तो जब भी उनके पास कोर्ट से या फिर थाने से कोई नोटिस सम्मन पुलिस के माध्यम से आता है तो पति के परिवार वाले बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि उनको ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए। और ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं उनकी मजबूरी का फ़ायदा उठाते हुए कोई ना कोई ठग, कोई दलाल उनको मिल जाता है, जो क्षेत्र का चाचा या दादा होता है, जिसके थाने में थोड़ी सी जान पहचान होती है, थोड़ा सा पुलिस वालों के साथ चापलूसी करता रहता है, ऐसा व्यक्ति उनको मिल जाता है। और परिवार वाले सोचते हैं कि फलाने चाचा हैं, फलाने दादा हैं और उनकी पुलिस में अच्छी जान पहचान है, चलो उनके पास चलते हैं। तो वह किसी अच्छे जानकार के पास न जाके बल्कि ऐसे ठग और दलाल जो चाचा दादा होते हैं उनके पास चले जाते हैं और वह उसका गलत इस्तेमाल करते हैं, उससे अवैध धन उगाही करते हैं और मीठी मीठी बातें करते हैं कि फला में, फला थाने में फला दरोगा से हमारी अच्छी जान पहचान है और आपका मामला हम चुटकी में निपटा देंगे, और इस तरीके से परिवार वालों को ठग लेते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऐसे ठग और दलालों से सावधान रहें, क्योंकि आपको जानना चाहिए घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 में जो अधिकार आपकी पत्नी को मिले हैं वही अधिकार आपकी माताजी के पास, आपकी बहन के पास, आपकी भाभी के पास, आपके परिवार में जो भी महिलाएं हैं उनके पास भी मौजूद हैं। क्योंकि इस कानून में कहीं पर भी यह नहीं लिखा है कि यह कानून सिर्फ और सिर्फ पत्नी के लिए है, यह कानून महिलाओं के लिए है। वो महिलाएं आपकी माता, आपकी बहन, आपकी भाभी, आपके परिवार में जो महिलाएं हैं उनके पास भी मौजूद है। तो अगर आप चाहें तो अपनी माताजी या अपनी बहन या अपनी भाभी या अपने परिवार की महिलाओं के माध्यम से आप अपनी पत्नी के परिवार वालों के खिलाफ भी घरेलू हिंसा का केस पंजीकृत करवा सकते हैं। अगर आप निर्दोष हैं, बेगुनाह हैं, आपने कोई भी अपराध कारित नहीं किया है, तो आपको बिल्कुल भी घबराने की, डरने की ज़रूरत नहीं है। जहां से आपका नोटिस सम्मन आया है और आपको बुलाया गया है, वहां पर आप समय से पहुंचें और स्पष्ट रूप से अपनी बात रखें। कोई भी आपकी गिरफ्तारी नहीं होने जा रही है, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और ऐसे ठग और दलालों से बिल्कुल दूर रहें। वहीं कई बार एक नई समस्या उत्पन्न हो जाती है कि जो पत्नी होती है, पत्नी के मामा के लड़के, मौसा के लड़के, फूफा के लड़के, वह लोग पति के परिवार वालों को तंग करते हैं, वहाँ पर आकर उदंडाई करते हैं। तो ऐसी स्थिति में उन लोगों के खिलाफ सबसे पहले तो आपको क्रिमिनल मुकदमा पंजीकृत करवाना चाहिए। और जो आपके घर की महिलाएं हैं उनके माध्यम से अगर आप चाहें तो उन सबके विरुद्ध आप घरेलू हिंसा का भी केस पंजीकृत करवा सकते हैं। के ऊपर आप मारपीट का मुकदमा तो पंजीकृत करवाएं ही। वो लोग आपके घर में आ रहे हैं, गाली गलौज कर रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, तो इसकी तहरीर आप संबंधित थाने में सबसे पहले दें। तरीके से जब भी आपकी शिकायत थाने में या फिर न्यायालय में आपकी पत्नी के द्वारा की जाती है तो वहाँ से नोटिस सम्मन आता है कि पत्नी ने आपके खिलाफ एप्लीकेशन दी है और आप लोग यहाँ पर आ जाइए। लोग बिल्कुल निश्चिंत होकर समय से वहाँ पर मौजूद हों। कानून में जो लोग बैठे हैं तो ऐसा नहीं कि वह एक तरफा आपकी पत्नी की बात सुनेंगे, वह लोग आपकी भी बात को सुनेंगे, दोनों पक्षों को सुनेंगे, समझेंगे, ऑब्जर्व करेंगे और उन लोगों के मन में यह कतई नहीं होता है कि आपका परिवार टूटे, आपके रिश्ते खराब हों। जब भी कोई मामला न्यायालय में या फिर पुलिस थाने पर पहुंचता है तो वह लोग सबसे पहले मीडिएशन कराते हैं और दोनों पक्षों को समझा बुझाकर सेटलमेंट कराने का पूरा प्रयास करते हैं। लेकिन कई बार अगर देखा जाता है कि आपकी पत्नी उदंड है और वह न्याय संगत बात कर ही नहीं रही है तो मामला न्यायालय भेज दिया जाता है और वहाँ पर परीक्षण होता है, ट्रायल होता है, वहाँ से आपको रिलीफ ज़रूर मिलेगी। और जैसे ही आपको न्यायालय से रिलीफ मिल जाती है, आप दोषमुक्त हो जाते हैं। वैसे ही आप अपनी पत्नी और पत्नी के परिवार वालों के खिलाफ मानहानि का केस भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ यह रोचक और इम्पोर्टेंट जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वास्तव में यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपने मित्रों में व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप हमारा चैनल Pradeep Legal Help पहली बार देख रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, ताकि हमारे द्वारा ऐसे ही कानून से जुड़े रोचक और इम्पोर्टेंट वीडियो जैसे ही अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। या कानून से रिलेटेड किसी भी टॉपिक पर कोई वीडियो पाना चाहते हैं तो भी आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। या कुछ मित्र हमसे फ़ोन कॉल के जरिए पर्सनली कानूनी परामर्श लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिख रहे व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से हमसे समय ले सकते हैं। तब तक के लिए देखते रहिए आपका अपना फेवरेट पसंदीदा YouTube channel Pradeep legal help. मैं आपका मित्र Pradeep Gaur advocate, YouTube channel Pradeep legal help से विनम्रता के साथ धन्यवाद।